ठो वस्टब गैंज अगर आप भी वन क्लिक में अपनी फोटो को आइडिट करना चाहते हैं तो आप बिलकुल सही वीडों पे आए हैं आज की इस की वीडों के अंदर आपका भाई यहीं बतानेवाला की कैसे आप वन क्लिक में अपनी फोटो को आइडिट करेंगे और तो भी इस वेड़ो को शुरू से लेकर लास तक देख लेगा ना वो भी अपनी फोटो को वन क्लिक में एडिट कर लेगा और यह सारी चीज़े आपका भाई बहुत ही आसान तरीके से बताने वाला है कहां से आप इस एडिट करेंगे कैसे एडिट करेंगे everything जानकारी देगा तो वेड़ो को आप लोग कहीं पर भी इसकी मत कीजेगा तो चली गैस इस वेड़ो को शुरू कर लेते हैं और उससे पहले हम लोग यह जान लेते हैं कि आखेकार इस एप को कहां से डाउनलोड करना तो चली मैं बताता हूं कि इस एप को कहां से डाउनलोड करना है तो सब के icon पे click करके और आप लोगों को यहाँ पे type कर देना होगा silent editing zone.com और ऐसे आप लोगों को लिख लेने के बाद simple से आप लोगों को search कर देना होगा और search करते ही ना पहली website को आप लोगों को open कर लेना होगा और जैसे ही आप open कीजेगा आप ऐसे scroll करके नीचे आएगा और नीचे आने वाद यहाँ पे one click photo editing new tricks आप करके एक post मिल जाएगी तो इस वाले post पे आप ऐसे click करके इसे open कर लीजेगा मैंने open कर लिया है और मैं ऐसे scroll करके नीचे आऊँगा और ऐसे मैं पूरा ऐसे जब नीचे आऊँगा ना तो नीचे आने वाद आप लोग के सामने एक मिलेगा यहाँ पे यहाँ से करें यूज एप डाउनलोड तो आप लोग को simple से आप डाउनलोड एप के उपर click कर देना होगा जो red वाला और जैसे ही आप click की जगा ना तो आपको यहाँ पे डाउनलोड का option मिल जाएगा और आपका यह एप डाउनलोड होने लगेगा तो डाउनलोड हो जाने कबाद आप simple से इसे जाके install कर लीजेगा और install कर लेने कबाद मैं आगे आप लोग को बताता हूँ कि कैसे आप लोग को अपनी photo को one click में edit करना है तो वीडियो में आप लोग बने रहिएगा तो guys install कर लेने कबाद इस app को आप लोग को कुछ भी नहीं करना होगा simple से आप लोग को यहाँ से open करना होगा देन दोस्तों जैसे ही आप open कीजेगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टैप की interface देखने को मिलेगा तो simple से आप लोग को यहाँ पे open gallery के उपर click कर देना होगा और जैसे ही आप click कीजेगा तो आप अपनी जिस भी photo को one click में edit करना चाते है उस वाली photo को यहाँ से select करके open कर लिजेगा तो guys इसी photo को हम लोग edit करने वाले हैं और जैसे ही मैंने open किया ना तो मेरे सामने कुछ stripe की interface देखने को मिला उपर side में आपको three options मिलते है basic का, let का और यहाँ पे rotate तो हम लोग basic वाले में आके और simple से यहाँ से नीचे side में brightness के icon पे click करके इसकी brightness की value मैं यहाँ से increase कर लेता हूँ then दोस्तो increase कर लेने बाद मैं plus side में 34 कर लूँगा और ऐसे scroll करके ऐसे side में आऊँगा और आनक बाद यहाँ पे एक sharpening का option मिलेगा तो sharpening पे आके इसको हम लोग थोड़ा सा increase कर देंगे then दोस्तो increase करके मैंने plus side में 27% कर लिया है then दोस्तो आप लोग को कुछ भी नहीं अब करना है अब देखीगा यहाँ पे magic upon click में अपनी photo को बहुत ही आसान तरीके से edit करेंगे तो आपको simple से side में लट्स के icon पे click करना होगा और जैसे ही आप click कीजगा तो ऐसे आप लोग को scroll करना होगा side में और कर लेने के बाद जैसे यहाँ पे scroll कीजगा यहाँ पे top 25 आपको एक option मिलेगा लट्स का तो इस पे आप लोग click कर दीजगा और आप अपने mobile data को on रखियेगा तभी आप यह process कर पाएंगे और जैसे ही यह open होगा तो यहाँ पे देखिए आप one click में कैसे photo edit होता है तो यहाँ पे blue tint वाली photo editing देखिए one click में आपकी पूरी photo कुछ इस type से edit हो के आ जाईगी देख सकते हैं कितना awesome सी अभी हम लोग को यह वाली photo देख रहा है यहाँ पे हम लोग pink tone में भी पूरी photo को edit करेंगे वन ही click में yellow tone green tone ऐसे आप लोगो ना यह dark orange और यह देखिए pink tone ऐसे आप करके अपनी photo को बहुत सारे click में ना वन ही click में आप अपनी photo को edit कर सकते हैं और आपका भाई बिल्कुल genuine जानकारी आप लोगों के साथ share किया है तो इस वाले video को like करके और channel पे नहीं तो subscribe कर लिजेगा अगर आप मेरे channel पे ना चाहते हैं किस type की content देखना वो भी हमें comment कर सकते हैं और इस photo को save करने के लिए आपको simple से क्या करना होगा यहाँ पे right वाले icon पे click करके यहाँ पे save to gallery के icon click कर दीजेगा आपका यह photo gallery के अंदर save हो जाएगा तो आई हो guys आपको यह video काफी अच्छा लगा होगा तब तक लिए टाटा बाई बाई थैंक्स वर वाचिंग आईज